अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back with the new video. आप सब कैसे हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। मेरा नाम है noor Fatima. अगर आप मुझे पहली दफ़ा देख रहे हैं और आज की मेरी इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ mac Pankcake का रिव्यू, जो कि बिल्कुल ऑनेस्ट होगा और दो तरीके से मैं ये पैनकेक आपको लगाना सिखाऊंगी, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। नए हैं तो please like, share and subscribe to my YouTube channel for new notifications. मैंने यहाँ पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया हुआ मेरे फेस पे और आप बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हैं। सबसे पहले आपका फेस नीट एंड क्लीन होना चाहिए अगर आपको फ्लॉलेस बेस चाहिए। जब भी आपने mac का पैनकेक अप्लाई करना है तो आपने मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लेना है। अगर आपको ओपन पोर्स बहुत ज़्यादा है तो आपने कोई भी लाइट वेट प्राइमर यूज़ कर लेना है। मैं यहाँ पे डॉक्टर रशील का प्राइमर यूज़ कर रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। ये सीरम का भी काम करता है और ये प्राइमर का भी काम करता है। जब भी आप हैवी किस्म के पैनकेक यूज़ करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती प्राइमर यूज़ करने की, लेकिन अगर आपके ओपन पोर्स बहुत ज़्यादा है या फिर आपको बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस और लॉन्ग लास्टिंग बेस चाहिए तब आपने प्राइमर अप्लाई करना है और बहुत ही लाइट वेट प्राइमर यूज़ करना है। आपको कोई भी सिलिकॉन या थिक कंसिस्टेंसी वाला प्राइमर यूज़ नहीं करना। और अगर आपकी नोज से बेस हटती है तो आपने वहाँ पर प्राइमर अप्लाई नहीं करना। मेरे पास यहाँ पे mac का पैनकेक जिसमें मेरा शेड है एफ़ वन और इसके आप पिगमेंटेशन देख सकते हैं। इसमें आपको टोटल फाइव शेड्स मिलेंगे, ivory F one, F S thirty eight, F S thirty six और F F S forty five. ये फाइव शेड्स आपको लोकली मिल जाएंगे और किसी भी लोकल मार्केट से आपको ये four fifty five hundred something का मिल जाएगा। इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, क्रीमी है और ये इस तरह से पट्टी फॉर्म में आता है। मतलब आप जब इसको प्रेस करते हैं तो ये इस तरह से नीचे को दब जाता है प्रोडक्ट और ये बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड है, फुल कवरेज है, बहुत ज़्यादा आपको ये कवरेज दे देता है। और इसमें जो शेड है वो तीन शेड्स आपके पास मस्ट have होने चाहिए। और इसके जो बैग पे है वो इस तरह से कुछ लिखा हुआ है, ये पेल बिस्किट में है एफ़ वन शेड और इसका यहाँ पे ट्रेड नंबर भी लिखा होगा ए टू जी, आपको ये सारा कुछ लिखा होता है। और इसमें कॉपीज़ भी आती हैं, लेकिन जो कॉपी है ना वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है और उसकी जो क्वालिटी वो बहुत अलग होती है। और इसको मैं दो तरीक़ों से यूज़ करूँगी। सबसे पहला जो तरीका है ना वो आपने क्या करना है, आपने हल्का सा इसमें वाटर ऐड करना है और फ्लैट ब्रश के साथ आपने इसे अप्लाई करना है। आपने एक थिक सा पेस्ट बना लेना है। पहले अपनी स्किन को अच्छे से प्रेप कर लेना है जैसा कि मैंने कर लिया है। और इसके बाद आपने इस तरह से बहुत ही थिक सी लेयर बना लेनी है और फिर इसे अप्लाई करना है। और आप इसकी कवरेज देख सकते हैं, ये फुल कवरेज है, लॉन्ग लास्टिंग है या नहीं ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन इससे पहले मैं आपको इसकी एप्लीकेशन करके दिखा रही हूँ कितना ये ज़्यादा स्मूथ है, इसकी फुल कवरेज है, लाइक आप पेंट अपने फेस पे अप्लाई कर रहे हैं।
और ये इसका लाइटेस्ट शेड है, एक इससे भी लाइट शेड आता है जो कि आइवरी शेड है, लेकिन वो मैं आपको रेकमेंड नहीं करूँगी बिकॉज़ वो सुपर डुपर लाइट शेड है। ये इसका एफ़ वन शेड है और ये आप किसी भी टोन पर अप्लाई कर सकते हैं, like fair to extra fair और मीडियम शेड पे आप ये अप्लाई कर सकते हैं। और डार्क टोन पे आपने ये कलर अप्लाई नहीं करना। आपके पास तीन शेड्स होने चाहिए, F S thirty eight, F S forty five और एफ़ वन। आइवरी आप नहीं करेंगे बिकॉज़ वो बहुत ज़्यादा लाइट हो जाता है। और इसका जो शेड है ना ये बहुत प्यारा है, लाइक ये बेज और वार्म टोन देता है, लेकिन बहुत अच्छा ये मुझे शेड लगा, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा लाइटेस्ट है, तो इसके अलावा आपने कोई भी शेड यूज़ नहीं करना। और इसे आपने अप्लाई कैसे करना है, आपने एक थिक सा पेस्ट बना लिया है, इसके बाद आपने इस तरह से ब्यूटी ब्लेंडर लेना है और उसे वेट करके फिर अप्लाई करना है। आपने ड्राई स्पंज के साथ इसको कभी भी ब्लेंड नहीं करना। वेट ब्यूटी ब्लेंडर के साथ या किसी भी वेट स्पंज के साथ आपने इसे अच्छे से टैप टैप करते हुए ब्लेंड करना है और ये इतनी स्मूथ बेस बनती है। इसके नीचे आपको किसी भी फाउंडेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपको किसी भी कलर करेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आपके बहुत ज़्यादा डार्क किस्म के पिगमेंटेशन है या डार्क सर्कल्स हैं देन आपने इसकी कलर करेक्शन करनी है, अदरवाइज़ आपको किसी भी कलर करेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ती। और ये इतना स्मूथ फाउंडेशन है, मतलब पता चलता है कि आपने एक तो कवरेज और फुल कवरेज फाउंडेशन अप्लाई की है, लेकिन ये बिल्कुल भी पैच नहीं छोड़ता, ये बिल्कुल भी केकी फील नहीं होती, ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग है। और इस तरह से आपने एक फ्लॉलेस ही बेस बना लेनी है। और एक चीज़ जो मैं आपको यहाँ पे टिप शेयर कर रही हूँ, अगर आप इस तरह की लोकल फाउंडेशन फुल कवरेज वाली यूज़ करते हैं ना, तो आपने कभी भी लाइट शेड में इसको यूज़ नहीं करना, वरना वो बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा फेक लगती है। और यहाँ पे मैंने कॉम्पैक्ट पाउडर ले लेना है क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत ज़्यादा फुल कवरेज फाउंडेशन है, तो आपने लूज़ पाउडर यूज़ नहीं करना, आपने कॉम्पैक्ट पाउडर यूज़ करना है। और अगर आपके पास इस तरह का लाइट टोन का फाउंडेशन आ जाता है तो आपने उसके ऊपर एक tone darker face powder apply करना है ताकि आपकी डिस्कलरेशन जो है वो भी हाइड हो जाए, जैसे कि डार्क सर्कल बिल्कुल मेरा हाइड हो चुका हुआ है। दूसरा ये कि आपको जो आपका एग्जैक्ट शेड टोन है ना वो आपको मिल जाए, तो आपने पूरे फेस पे इस तरह से ब्रश के साथ अप्लाई कर लेना है, आपको ज़रूरत नहीं है फुल फेस पे भर भर के कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करने की। और आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ फुल कवरेज और एक खूबसूरत किस्म की हमें बेस मिल गई है। सेकंड मेथड में हमने क्या करना है, हमने इस तरह से हमारा स्पंज गीला करके ले लेना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा नेचुरल फाउंडेशन चाहिए तो आपने इस तरह से टैप टैप करके अच्छे से इसे स्ट्रोक्स डालने हैं और फाउंडेशन को अच्छे से अप्लाई करना है। और ज़्यादा अमाउंट आपने अप्लाई नहीं करनी अगर आपको बहुत ज़्यादा सटल सी फाउंडेशन चाहिए। और ये वाली फाउंडेशन आपने कभी भी डेली वेयर पे यूज़ नहीं करनी, आप इसे पार्टी वेयर पे, वेडिंग पे यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग फाउंडेशन है, बहुत फ्लॉलेस लगती है, बिल्कुल भी ऑक्सीडाइज नहीं होती, इसलिए आपने अपना एग्जैक्ट शेड लेना है, आपने फेयर टोन में इसे अप्लाई नहीं करना, वरना ये बहुत ज़्यादा फेक लुक देगी। जब भी आप लोकल हांडी बेस यूज़ करते हैं या फिर आपने पैनकेक यूज़ करना है तो आपने लाइटेस्ट शेड नहीं लेना, आपने सेम एग्जैक्ट वही शेड लेना है ताकि आपकी जो फाउंडेशन है वो फ्लॉलेस लगे, नेचुरल लगे और बहुत ही खूबसूरत सा आपको कैनवस मिल जाए। तो इस तरह से ये बिल्कुल ड्राई हो जाती है, आपकी स्किन में अच्छे से पेनिट्रेट हो जाती है, एडजस्ट कर देती है और बहुत ही आपको फ्लॉलेस लुकिंग देती है। लाइक आप नौ घंटे तक मेरी गारंटी है कि आप इसे अप्लाई करेंगे तो फाउंडेशन कहीं भी नहीं हटेगी, चाहे जितनी मर्ज़ी गर्मी हो, जिस तरह का भी वेदर हो, आपकी स्किन टोन जैसी भी हो, आपकी स्किन टाइप जैसी भी हो, हर स्किन पे ये सूटेबल लगती है। इसके बाद हम इसका वाटर टेस्ट भी कर लेते हैं कि ये Waterproof है या नहीं। तो मैंने अच्छे से भर भर के मेरे फेस पे अप्लाई कर लिया है वाटर और इसके बाद हमने इसको टेस्ट आउट करना है। एक कोई भी टिश्यू वगैरह ले लेना है और इसके साथ हमने अच्छे से डैप डैप करके अप्लाई करना है कि ये फाउंडेशन लॉन्ग लास्टिंग है या नहीं, ट्रांसफ़र प्रूफ है या नहीं, ये कहीं पैच छोड़ती है या नहीं। और इस तरह से आप देख सकते हैं इसका हल्का सा टिंट है और ये फाउंडेशन का टिंट नहीं लगता मुझे, ये आई थिंक जो मैंने इसके ऊपर फेस पाउडर अप्लाई किया है ना, ये उसका टिंट लगा हुआ है और ये फाउंडेशन कहीं भी नहीं हटती। लाइक पसीना आए कुछ भी आए, इसका एक ऑलरेडी मैंने रिव्यू दिया हुआ है मेरे YouTube चैनल पे, मैंने खोलती गर्मी में ये वाली फाउंडेशन का रिव्यू दिया है और वो भी बहुत अच्छा लगा था। लाइक मेरी कुलीग्स को भी ये फाउंडेशन बहुत पसंद आई थी और मैं ख़ुद अमेज्ड हो गई थी कि ये इतनी वर्क करती है। लाइक फुल कवरेज आपको फाउंडेशन मिल रही है और बहुत मज़े की इसकी मुझे कवरेज लगती है। लेकिन मैं डेली वेयर पे इसको कभी भी आपको रेकमेंड नहीं करूँगी। इस तरह से मैंने अच्छे से भर भर के टैप कर कर के फिर ये फाउंडेशन को आपके सामने टेस्ट किया है तो ये Waterproof फाउंडेशन है और ये कुछ इस तरह की फ्लॉलेस लुकिंग लगती है। आप नेक में और मेरे फेस में डिफरेंस देख सकते हैं कितना ज़्यादा डिफरेंस है, इसकी कवरेज कितनी है और इसका कलर आप देख सकते हैं। लाइक मेरा कलर फेयर है, उसके बावजूद ये कितना फेयर टोन है और आइवरी इससे भी ज़्यादा फेयर है, तो मैं वो बिल्कुल भी रेकमेंड नहीं करूँगी। और ये वाली आई मेकअप जो है मैं ऑलरेडी मेरे YouTube चैनल पे शेयर कर चुकी हूँ, देखा नहीं तो देख लीजिएगा। और ये कुछ इस तरह का फुल मेकअप होने के बाद आपको बेस मिलेगी और ये कितनी फ्लॉलेस लगती है और मेरी तरफ से रिकमेंडेड है। अगर आप शादियों वगैरह पे ये फाउंडेशन चूज़ करना चाहते हैं तो डेफिनेटली मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, आपको four hundred five hundred something की लोकल मार्केट से मिल जाएगी। तो ये था मेरा ऑनेस्ट रिव्यू। आई होप आपको मेरा रिव्यू अच्छा लगा होगा। बाकी भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि इसको किस तरह से यूज़ करना है। तो like, share and subscribe to my YouTube channel.